A very good morning class 7 oh sorry class 6 so today I am here with the chapter number 9 desert animals okay आज हम इस चैप्टर में डेजर्ट एनिमल्स के बारे में पढ़ेंगे, उनकी क्या क्वालिटी है, वो किस तरीके से अडेप्ट करते हैं चीज़ों को, उसके एनवायरनमेंट के अराउंड एटमॉस्फेयर के अकॉर्डिंग अपने आप को कैसे अडेप्ट कर लेते हैं क्या क्या चीज़ें उनके अंदर और एनिमल से डिफरेंट होती है क्योंकि वो उस रीजन में रहते हैं तो उनमें क्या क्या क्वालिटीज़ हैं, वो किस तरीके से अपने एनिमल्स को हंट करते हैं, किस तरीके से अपना सर्वाइव करते हैं, ये सब सारी चीज़ें इस एनिमल्स में डिफरेंट डिफरेंट एनिमल जो भी वहाँ के डेजर्ट में मोस्टली पाए जाते हैं, उनके बारे में इस चैप्टर में आपको डिस्क्राइब किया गया है। Okay so now let's start with the chapter. Desert are the driest place on earth and sometimes go for months और even years without rain, but even the desert animals can not survive without water. आप सब लोग जानते हैं जो डेजर्ट है वो सबसे सूखी जगह है अर्थ पे, और कई बार ऐसा होता है कि महीनों बीत जाते हैं कि वहाँ पे सालों बीत जाते हैं कि वहाँ पे बारिश भी ना हो, लेकिन जो डेजर्ट एनिमल्स होते हैं वो भी बिना पानी के सर्वाइव नहीं कर सकते। अब इतने इतने लंबे टाइम तक वहाँ पानी की कमी रहती है, पानी की शॉर्टेज रहती है, और फिर भी वो लोग वहाँ पे सर्वाइव करते हैं। हाउ, इसमें हम लोग पढ़ेंगे और डिफरेंट एनिमल्स के इसमें नेम दिए गए हैं, वो सब लोग आप लोग देखिएगा। But even the desert animals can not survive without water और for a long period in the scorching sun, so they have they have had to find different ways of coping with the harsh condition. जो कि मैंने आपको अभी बताया कि डेजर्ट एनिमल्स हैं वो भी पानी के बिना सर्वाइव नहीं कर सकते हैं ज़्यादा लंबे में, बहुत तपते हुए सूरज में भी। तो उन्होंने डिफरेंट तरीके, डिफरेंट वेज अपने फाइंड आउट कर लिए हैं उन बहुत कठिन परिस्थितियों में भी अपने आप को वहाँ पे सर्वाइव करने के लिए। For example, gerbils spend the hottest part of the day in cool underground burrows. Gerbil नाम का एनिमल है, एक माउस होता है, एक माउस टाइप का होता है, mouse like desert rodent with long hind legs. Mouse type का एक एनिमल होता है, उसका नाम है गर्बिल। वो दिन में अंडरग्राउंड बरोज में, यानी कि जो ज़मीन में गड्ढे करके वहाँ पे अपना दिन में समय बिताता है। And strange insects called darkling beetles are expert at catching drops of moisture on their legs and then lifting them into the air until the drops trickle down into their mouths. और एक एनिमल और है, इसमें बताया गया है डार्कलिंग बीटल्स। बीटल्स आपने देखा हो, जिन्हें हम शायद खटमल भी बोलते हैं, ये साइज़ में वेरी कर सकते हैं, ये बड़े छोटे होते हैं, इसमें नहीं डिस्क्राइब किया गया है। जो डार्कलिंग बीटल्स होते हैं वो एक्सपर्ट होते हैं मॉइस्चर में से पानी की बूंदें निकालने के लिए, और उसको उस तरीके से एयर में लिफ्ट करते हैं, उछालते हैं जब तक वो उनके माउथ में ना चला जाए वो पानी की ड्रॉप। उसके थ्रू ये लोग पानी पी के अपना सर्वाइव करते हैं। Not all the desert are endless sea of rolling sand dunes, some are rocky और pebbly and dotted with small bushes while others are sprinkled with colourful flower during the spring. सारे डेजर्ट ऐसा नहीं है कि वहाँ पे सिर्फ रेत ही रेत पाया जाता है, कुछ जो डेजर्ट हैं वो रॉकी और पेबली भी होते हैं, यानी कि पथरीले टाइप भी होते हैं, जहाँ पे स्मॉल बुशेस भी पाई जाती हैं। कुछ डेजर्ट्स ऐसे भी हैं कि ड्यूरिंग स्प्रिंग सीजन में वहाँ पे फ्लावर्स भी ग्रो करते हैं, कलरफुल फ्लावर्स भी आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। There are more than twenty three hundred different kinds of snakes around the world, ranging from just fifteen centimetre long to more than eleven metres. अब यहाँ पे सेकंड पैराग्राफ में स्नेक्स के बारे में बात हो रही है। स्नेक्स में इसमें बताया गया है कि तेईस सौ टाइप्स के, यानी कि ट्वेंटी थ्री हंड्रेड टाइप्स के डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्नेक्स हैं जो पूरी दुनिया में पाए जाते हैं, जिनकी रेंज यानी कि जिनकी लंबाई आपको फिफ्टीन सेंटीमीटर से लंबी लेके इलेवन मीटर लंबे तक वो मिलते हैं। फिफ्टीन सेंटीमीटर आपका देखो जो प्लास्टिक का स्केल होता है ना, जो आप लोग नॉर्मल लाइफ में यूज़ करते हो उस लाइन ड्रॉ करने के लिए, वो होता है फिफ्टीन सेंटीमीटर का। तो इतना लंबा साइज़ मिनिमम एक स्नेक का होता है और उससे लंबा वो मिनिमम इलेवन मीटर्स तक का होता है, हो सकता है एक, एक स्नेक इतना लंबा होता है। Most snakes are quite harmless but few are but sorry but there are a few that are so poisonous that they can kill human being just one bite. जो मोस्टली स्नेक्स होते हैं वो हार्मलेस होते हैं, कम हार्म करते हैं वो, लेकिन कुछ स्नेक्स इतने पॉइजनस हैं, इतने जहरीले हैं कि वो एक बाइट से इंसान को, जस्ट एक बाइट से, एक बार अगर वो काटे तो वो इंसान को वहीं के वहीं ख़त्म भी कर सकते हैं। Most snakes lay eggs but there are many which give birth to their young ones. जो काफ़ी स्नेक्स हैं जो अलग अलग वैरायटी के, इसमें नेम्स सब मेंशन नहीं किए जा सकते, तो इसमें इसलिए बताया गया कि कुछ स्नेक्स जो होते हैं, मोस्टली जो स्नेक्स हैं ज़्यादातर वो एग्स को ले करते हैं, अंडे देते हैं, और कुछ जो है जो है डायरेक्टली यंग वंस को बर्थ देते हैं, जैसे कि आप इनको जो सीधे बच्चों को बर्थ देते हैं। In the dry rocky desert of America live a rather evil looking snake with a very bad reputation. It frightens rattle can be heard as far as thirty meters away and it can strike with lightning speed. जो अमेरिका में जो एक ईविल लुकिंग स्नेक है, जो कि बहुत ही बुरी रेपुटेशन है उसकी, बहुत ज़्यादा ख़राब रेपुटेशन मानी जाती है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा डरावना और ख़तरनाक है। वो इतना बुरा दिखता है कि उसकी जो आवाज़ है रेटल की तरह वो आवाज़ निकाल सकता है, जो कि हम thirty metres long, thirty metre अगर उस स्नेक से भी दूर होंगे तो भी हम उस स्नेक की आवाज़ को सुन सकते हैं। और वो इतनी तेज़ अटैक करता है, इतनी तेज़ स्ट्राइक करता है, एकदम जैसे लाइटनिंग ऑफ स्पीड, यानी कि स्पीड की लाइट की तेज़, इतनी तेज़ अटैक करता है अगर कोई उसके आसपास हो। But the rattle snakes और rattler as it sometimes called prefers to avoid people if it possibly can.
लेकिन जो रैटल रैटल स्नेक है, आप उनको रैटल स्नेक या रैटलर भी बोलते हैं। वो प्रेफर करते हैं कि उन आ, मतलब हम लोगों को कहा जाता है कि वो प्रेफर किया जाए कि वो उनसे दूरी ही बनाए रखें, उनको अवॉइड ही करें जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके। It hold its tails upright and rattles the end whenever it is disturb in the hope that the intruder will go away. जब भी ये आ, जो स्नेक है रैटल स्नेक, जब भी वो डिस्टर्ब होता है तो वो अपनी टेल को बहुत ज़ोर से हिलाने लगता है ऊपर हवा में उठा के, ताकि जो इंट्रूडर है यानी कि जो जाल बिछाने वाले होते हैं एक तरीके के, जो शिकारी टाइप जिन्हें आप कह सकते हो, वो उससे दूर रहे इस होप में कि वो उससे दूर भाग जाए, उससे उसके आसपास ना आए। However if its warning are ignore and it feels threatened it will coil ready to bite. लेकिन अगर उसकी वार्निंग को भी लोग इग्नोर कर देते हैं और वो डरावा फील करता है अपने आप में, वो सोचता है कि मुझे अब पकड़ लेंगे इस टाइप से कुछ, तो वो अपने आप को मतलब कॉइल कुंडली मार के कहते हैं ना, जिसे बोलते हैं स्नेक को कुंडली मार के बैठ जाता है, तो वो अपने आप को कॉइल कर लेता है और एकदम से स्ट्राइक करता है लाइटनिंग स्पीड से ताकि वो किसी को काट सके। But the rattlers itself can not hear the noise of its own tail makes. और जो रैटलर्स हैं वो अपनी साउंड खुद नहीं सुन सकते हैं जो वो अपनी टेल से प्रोड्यूस करते हैं। Like most snakes it hears things through vibrations in the ground. जैसे कि ज़्यादातर स्नेक्स क्या होते हैं, लोग कहते हैं ना कि जो सांप है वो नागिन की बीन सुन के डांस करता है, ये सब फेक है, ये सब झूठी बातें हैं। स्नेक्स को सुनाई नहीं देता है, they can not hear, they just imitate to vibrations. वो वाइब्रेशंस के अकॉर्डिंग रिएक्ट करते हैं, उनको उनको सुनाई नहीं देता है। और ये बात भी इसमें बताई गई है कि जो ज़्यादातर जो स्नेक्स हैं वो can not can not hear, वो सुन नहीं सकते, वो वाइब्रेट जो होती हैं चीज़ें उसके अकॉर्डिंग वो चीज़ों का अनुमान लगा के वो लोग अपना एक्शंस को परफॉर्म करते हैं। If a person walks nearby the snakes can feel the movement, but if the same person were to shout it would not hear a thing. देखो अगर कोई आसपास कोई आदमी उसके चल रहा होगा ज़मीन पे तो उसकी जो चलने की वाइब्रेशंस होंगी उससे स्नेक्स पता लगा सकता है कि आसपास कोई आदमी है, लेकिन अगर वो चिल्लाएगा खुद ही सांप को देख के तो वो पता नहीं लगा सकता कि ये आदमी कोई चिल्ला भी रहा है। It would not hear a thing, snake को कुछ भी सुनाई नहीं देगा। Rattle snakes are very common and widespread animals living right across the American continent from Canada to Argentina. जो रेटल स्नेक्स हैं वो मोस्टली कहाँ पाए जाते हैं? अमेरिकन कॉन्टिनेंट में। कहाँ से? कनाडा से लेके अर्जेंटीना तक का जो जो एरिया है वहाँ पे आपको ज़्यादातर रेटल स्नेक्स मिल जाएंगे। They feed on a variety of prey including mice, voles, rat, chipmunks and many other. ये ज़्यादातर क्या खाते हैं? अलग अलग तरह की वैरायटी के जो एनिमल्स हैं उनको खाते हैं, जैसे कि चूहे, mice, voles, rats, chipmunks. Chipmunks, voles क्या है इसमें? प्लांट ईटिंग रोडेंट्स होते हैं। जो चिपमंक्स है इसमें स्मॉल ग्राउंड स्क्वेरल having light and dark strips. Squirrel की तरह दिखने वाली होती हैं और उनकी जो बॉडी पे लाइट और डार्क कलर की स्ट्रिप्स बनी होती हैं, जैसे टाइगर की होती हैं, इस तरीके से बनी हुई होती हैं, चिपमुंस उन्हें बोलते हैं। And many other small animals, और कई तरह के डिफरेंट स्मॉल एनिमल्स जैसे कि फ्रॉग वगैरह हो गए, लिजर्ड वगैरह हो गए, सब स्नेक्स खा लेते हैं। Rattle snakes kill their prey with venom. जो रेटल स्नेक है वो अपने प्रे को कैसे मारते हैं? जहर से मारते हैं। Like all snakes they swallow the unfortunate animal whole, और वो भी पूरे एनिमल को एक साथ निगल जाते हैं। देखो उनके जो टीथ होते हैं वो बहुत सिर्फ वो डंक मारने के लिए होते हैं उनका, वो जिससे वो अपना जहर बाहर निकालते हैं और दूसरे की बॉडी में छोड़ देते हैं, लेकिन वो उससे उसको च्यू नहीं कर सकते, चबा नहीं सकते। वो क्या करते हैं, अपने जो प्रे को, अपने शिकार को वो पूरा निगल जाते हैं, स्वॉलो कर जाते हैं। Few snakes have to eat more than once a week and some such as larger pythons can survive for a year or more without eating. जो कुछ स्नेक्स ऐसे हैं उन्हें हफ्ते में एक बार खाना चाहिए ही मिनिमम मिनिमम। और जो बड़े बड़े स्नेक्स हैं जैसे कि पाइथन जिन्हें आप अजगर बोलते हो, वो अगर साल में एक बार भी खा लें तो वो उससे सर्वाइव कर जाएंगे, क्योंकि उन्हें डाइजेस्ट करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। इसलिए वो एक साल में भी खाएं तो वो उस, उस प्रे को, क्योंकि वो काफ़ी बड़ा प्रे एक साथ हंट करते हैं और वो उस बड़े प्रे को खाने के बाद वो ऐसे जैसे कहते हैं लेजीली पड़े रहते हैं और उनको डाइजेस्ट करने में उन्हें बहुत टाइम लगता है। मोंगूज लाइक टू हंट। अब इस पैराग्राफ में, पैराग्राफ फोर्थ है, उसमें मोंगूज के बारे में बात हो रही है। Mongoose like to hunt together but they always keep a look out for dangerous predator nearby. Mongoose को एक साथ हंट करना ज़्यादा पसंद है और वो आसपास देखते रहते हैं कि कोई उनके प्रीडेटर, डेंजरस प्रीडेटर्स उसके आसपास ना हो। Poking their nose into holes, overturning rocks with their paws and scratching the ground with their sharp claws, banded mongoose are very amusing animals to watch. देखिए आप इसको इसमें देख रहे हो क्योंकि आपकी इनके इस, इस, इस मोंगूज की फ़ोटो देखो जिन्हें आप हिंदी में नेवले बोलते हो, इसमें जो स्ट्रिप्स बनी हुई हैं इसकी बॉडी पे। तो इसमें बताया गया है जो, जो ये मोंगूज होते हैं वो अपनी नोज़ से होल करते हैं और ग्राउंड में अपने स्क्रैच कर सकते हैं अपने शार्प क्लॉज से। जो बैंडेड मोंगूज होते हैं वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होते हैं, इंजॉयबल होते हैं उनकी एक्टिविटीज़ को देखना। A common sight in many parts of Africa, they travel in groups of about twenty to forage for beetle, millipedes and other small creature. ज़्यादातर देखा जाता है अफ्रीका के पार्ट्स में कि ये एक साथ ग्रुप में ट्रैवल करते हैं, एक साथ अराउंड ट्वेंटी हो सकते हैं। किसके खाने की सर्च में, कौन किन किन से, कौन कौन से प्रे, बीटल्स, मिलीपीड्स और छोटे छोटे जो स्मॉल क्रिएचर्स हैं उनकी खाने की तलाश में ये एक साथ ग्रुप में हंट करना भी पसंद करते हैं, जैसे आपको बताया गया था। They like to hunt together, keeping in touch whenever they go out for sight behind rock or bushes by twittering and calling. ये अब आपको अपनी साउंड प्रोड्यूस करते हैं, ट्विटरिंग टाइप की साउंड निकालते हैं और उससे एक साथ जब हंट करने जाते हैं तो ये लोग ज़्यादातर क्या करते हैं रॉक्स के और बुशेस के पीछे छुप के एक दूसरे की आवाज़ निकालते हैं। Always look out for danger hawks eagle and large snakes they warn one another with a special alarm if they spot anything suspicious और अपने आप को ट्विटरिंग साउंड से प्रोड्यूस करके एक दूसरे को वार्न करते हैं जब अपने शिकार पे जाते हैं खुद, ताकि कोई ये खुद किसी और का शिकार ना हो जाए। किस कौन कौन से? हॉक्स ईगल्स और स्नेक्स देखो हॉक्स और ईगल्स जो होते हैं वो फ्लाई करते हैं तो वो आसमान से ऊपर से ईजिली देख सकते हैं, इसलिए ये छुप के शिकार करते हैं और एक साथ ग्रुप में करते हैं। और अगर इन्हें लगता है कि कुछ भी खतरनाक आसपास इनके है, कुछ सस्पिशियस है सस्पेक्ट है तो ये एक दूसरे को स्पेशल आराम से वार्न करते हैं ताकि वो लोग वहाँ से भाग जाएँ। मोंगूज की ये स्पेशलिटी होती है। Mongoose are famous for being able to kill snakes without getting hurt themselves mongoose जो है फ़ेमस होते हैं, जैसे आपने देखा होगा नेवले और सांप की लड़ाई में ज़्यादातर नेवला ही जीतता है। क्योंकि वो स्पेशल होते हैं, उनको उनमें एक एबिलिटी होती है कि वो अपने आप को बिना हर्ट करे, बिना नुकसान पहुंचाए स्नेक्स को इजीली मार सकते हैं। क्योंकि उनकी जो डॉज करने की जो पावर होती है, वो स्नेक्स की तरह ही होती है। जैसे स्नेक डॉज करता है ना डॉज मीन्स आपकी एक मूवमेंट को एकदम से फटाफट से कर दो तो उसको बोलते हैं हम dodge. Their reactions are so fast that they can so fast that they can dodge each time the snake strikes. They continually make a nuisance for themselves until after a while when the snakes get tired they quickly dive in for a kill. वो स्नेक जैसे स्नेक डॉज करता है मोंगूज को जब उनकी फाइट हो रही होती है, ऐसे ही मोंगूज भी सेम रिएक्शन दे सकता है, वो तुरंत उसको वैसे ही डॉज करता है। और जब स्नेक थक जाता है ये डॉजिंग का गेम खेलते खेलते तो एकदम से वो ऐसे अटैक करता है और स्नेक को किल कर देता है। All the female mongoose have their kitten at about the same time. They are raised by the whole group in a den made inside the whole termite mound और होलो लॉग्स। वो ज़्यादातर जो दीमक जिसे आप बोलते हो, उनके होल्स में ही सर्वाइव करते हैं, वहीं रहते हैं। और जो फीमेल मोंगूज होते हैं, उनके साथ उनके किटन भी होते हैं। जो मोंगूज के बेबी होते हैं, उनको हम किटन बोलते हैं। तो वो ज़्यादातर उनके साथ ही रहते हैं। When most of the adults are looking out for food, one or two male stay behind to stand stand guard until the other return for the night. जब ज़्यादा जो अडल्ट होते हैं, इसमें जो अडल्ट मोंगूज होते हैं, वो ज़्यादातर खाने की सर्च में जाते हैं पूरे ग्रुप के लिए, और उनमें से एक या दो मोंगूज जो होगा वो एज अ गार्ड खड़े रहेंगे वहाँ पे सर्च देखने के लिए कि कोई आसपास उनके ना आए, और जब तक वो रात को वापस शिकार से लौट के ना आ जाएँ, हंट करके वापस लौट के ना आए। Other animals live in the cam in lives in the desert is the camel. जो आप सबसे कॉमन एनिमल है जो आप जानते हो जो डेजर्ट में रह रहता है वो है camel. Camel were first domesticate domesticated by people By people many thousands of years ago. आप सब लोग जानते हो जो कैमल है वो सबसे पहला डेजर्ट एनिमल है जो कि वहाँ पे डोमेस्टिकेटेड यानी कि जो घरेलू जानवर है, जिसको आप नॉर्मली घर में आप लोग देखोगे, जो डेजर्ट एरिया के जो लोग होंगे वहाँ पे उनके घर में आपको कहीं ना कहीं ज़रूर मिलेंगे। डोमेस्टिकेटेड जो होते हैं उनको हम बोलते हैं पालतू जानवर। In the wild camels usually live in small group up to thirty animals. Camel have long shaggy winter coats to keep warm and shorter tidier coats in the summer to keep cool. जो कैमल्स हैं वो ज़्यादातर स्मॉल ग्रुप्स में पाए जाते हैं अप टू थर्टी, यानी कि minimum thirty, around thirty number के अराउंड आप जो कैमल्स को एक साथ ग्रुप में देख सकते हो। और जो कैमल्स हैं उनके जो शैगी विंटर कोट्स यानी कि घने विंटर कोट टाइप की उनकी एक लेयर होती है उनकी बॉडी पे, जो कि उनको कूल रख, वार्म रखती है विंटर्स में। और टाइडियर कोट्स यानी कि उनको फिर वो छोटे भी हो जाते हैं, टाइडियर कोट्स यानी कि हल्के कोट, वो समर में उनको कूल रखते हैं। A thirsty camel can drink as much as thirty gallons of water, that's about five hundred full glasses. एक जो प्यासा कैमल होगा वो around thirty gallons of water means यानी कि पाँच सौ ग्लास पानी एक साथ पी सकता है इन जस्ट टेन मिनट्स। सिर्फ टेन मिनट्स में। ये देखो, इसमें एक स्पेशलिटी बताई गई है कैमल के बारे में कि जो एक कैमल है वो थर्टी गैलन्स वाटर यानी कि पाँच सौ ग्लास पानी आराम से एक बार में पी सकता है दस मिनट के अंदर अंदर। Normally however it gets all the moisture it need from the desert plants and can survive up to ten months without drinking water at all. जो कैमल है वो मॉइस्चर कहाँ से लेता है? डेजर्ट प्लांट से। वो खाना खाता है, डेजर्ट प्लांट्स को खाता है, तो उसमें जो मॉइस्चर होता है उससे भी वो सर्वाइव कर जाता है। एंड अराउंड कम से कम दस मंथ तक अगर वो पानी ना भी पिए तो भी वो सर्वाइव कर सकता है। Okay, there are two different kinds of camel, one known as dromedary and has only a single hump, the other is called a Bactrian camel and has two humps. दो तरह के कैमल्स होते हैं, एक होता है डोरमेड्री और जिसका सिंगल हम्प होता है, जो कमर आपने देखा हो ना कैमल की पीठ पे एक ऊँचा सा हम्प टाइप का बना होता है, तो वो एक सिंगल वाले का होता है ड्रोमेड्री, और जो डबल वाला होता है जिसके डबल होते हैं हम्प, वो होता है Bactrian. The hump helps the animal to survive in the desert by acting as a storage container. जो हम्प है वो एनिमल को यानी कि कैमल को सर्वाइव करने में हेल्प करता है, कैसे? स्टोरेज कंटेनर के। But they don't store water, but वो पानी स्टोर नहीं करते हैं। As many people wrongly believe that they are full of fat, but ज़्यादातर लोग ये सोचते हैं कि वो उसमें पानी भर लेते हैं, जबकि ऐसा नहीं है, वो तो फुल ऑफ फैट होता है, उसमें सिर्फ चर्बी होती है। This fat nourish the camel when food is scarce. जो खाने की कमी के टाइम पे कैमल को नरिश करता रहता है और सर्वाइव करने में हेल्प करता है, वो उसमें पानी स्टोर नहीं करता है। If they have nothing to eat for several days their hump shrink as the fat is used up. अगर काफ़ी टाइम तक उनको खाने के लिए कुछ नहीं होता है, जो हम्प है वो श्रिंक कर जाता है और उसका फैट वो यूज़ करते रहते हैं अपने आप को सर्वाइव करने के लिए। There are many others ways in which camels are adapted to desert life. और भी बहुत सारे तरीके हैं जिसकी वजह से मतलब ऐसे हार्श कंडीशन में भी कैमल्स ने अपने आप को सर्वाइव करने के लिए वो चीज़ें अडेप्ट कर रखी हैं। Their mouths are so tough that even the sharp thorn can not pierce through. उनका जो माउथ होता है कैमल्स का इतना टफ होता है, इतना आप कह सकते हो टफ यानी कि मजबूत होता है कि जो शार्प कांटे होते हैं ना, शार्प थॉर्न्स होते हैं, वो भी उसको पार नहीं कर सकते हैं। पियर्स माने फाड़ के पार चले जाना, ठीक है। So your chapter is over now I hope, and this is your exercise work, and I will send you the word meanings along with this explanation. Okay, so अगर आपको कोई डाउट होता है इस चैप्टर में, आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो आप मेरे से कॉल पे या आप इस वीडियो को दोबारा देख सकते हो। बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है मैंने ये chapter. This is your chapter desert animals. Okay class six, this is from your honeysuckle books. बेटा अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है, कोई भी डाउट होता है, you can please call me and your chapter is over now. Okay class, okay bye.